कि नमश्वार दूस्तों बहुत करते हैं स्टॉक में देखने को मिली विडियो में बात करेंगे तीन बड़े रीजन्स की जिसकी वजह साथ गिरावट हुई है और आगे की स्ट्राइटेजी कि क्या यहां से आपको सेल करने के और देखना चाहिए या फिर बाइंग ऑपरच से आपको आगे की दिशा बहुत ही इंपॉर्टन तरीके से देखना चाहिए मेरे गला खराब है थोड़ा सा तो हम बात धीरी-दीर करेंगे थोड़ा सा वालिम बढ़ा लेजिए आप साथ में ही बात करेंगे तीन रीजन्स के साथ में एक बड़ी खबर यहां पर सुजला इनर्जी के लिए भी यहां पर आ चुकी है वह भी बड़ी अच्छी खबर मुझे लगता है कि यहां से स्टॉक में थोड़ा बहुत कंसॉलिदेशन होगा गिरावत होगी वह तो मैंने आपको कल भी बता देया था कि तयार रहना है आपको कल की वीडियो जिस नहीं नहीं अगर आप चैनल पर नहीं हो तो प्रीस चैनल को सब्सक्राइब कर दो फिट दर बैल आइकन तके को नरिफिकेशन में सेगे चले स्टार्ट करते हैं अभी के लिए अगर आप देखें सबसे पहला जो रहा वह इसका चार्ट रहा ओवर सोल्ड जोन में गया था मैंने आपक प्रतिश्चत के आसपास के राली कल के दिन रही थी आपका साथ प्रतिश्चत के आसपास हुआ उससे पहले अगर आप देखें तो एड़ एंड अफ देखें तो सेटलमेंट के टाइम तक यहां पर प्रॉफिट बूकिंग देखने को मिली तो यह साफ हो गया था कि आने अगर आप लास टाइम का भी देखेंगे यहां पर स्टॉक था आपका इस पॉइंट पर तब भी गिरावट आपको देखने को मिली यह थी और वही चीज़ यहां पर रिपीट होती हुए कल के दिन में आज के दिन में दिखाए दिये हैं अगर आप इंवेस्मेंट करते है शौटर पीडिके लिए भी या लॉंगर पीरियिट के लिए भी चार्ट बहुत माइने रखता है चाहिए अगर आप लॉंगर पीरिड के लिए ने विश्क रहे हो तो वीःट पैतन आप देख सकते हो बट चार्ट फंडमेंटल के साथ चाहिए यहां पर रहते हैं मुझे की वज़े से गिरावटी सेकंड रीजन की बात करें तो एनसी में जो लगातार आपका मार्केट और टाइम हाई लगा रहा था वहां पर भी कल के दिन में भी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और वही चीज आज भी आपको रिपीट होते हुई दिखाए दी है यहाँ लगातार बढ़ रहे हैं मार्केट के हाई के साथ हाई लगा रहे हैं वह जब मार्केट आपका नीचे आएगा मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आएगी तो उसके साथ आपका लू भी लगाएंगे लगेगा और वही चीज यहाँ पर आज होते हुई दिखाए दिखा तो बाजार के जो गिरावट है गिरावट में भी शामिल हुआ है तो बिल्कुल मुझे लगते कि आने वाले दिनों में जैसी बाजार में थोड़ी पाइटन बनता है अच्छा वहां से दुबारा से रिकावरी आपको आते हुई दिखाए देगे इसके बारे में तीसरा र गिरावट देखने को बिली थी और वहीं रिजाने कि अगर प्रॉफिट बुकिंग ग्लोबल मार्केट में भी आएगी तो उसका असर इंडियन मार्केट पर भी पड़ेगा दो तीन रिजन्स हमारे सामने रहे मुझे रगता है कि इन रिजन्स के बाद आप समझ गए होग पूरी ख़बर का है मैं इसकी चर्चा करेंगे अच्छा आर्टिकल आया है मैं वह भी आपको दिखा देता हूं यहां पर यह वह आर्टिकल आप देखिए कि सुजलाउन इनर्जी शियर मुल्टि बैदर स्टॉक और नॉज में मैं इसका लिंक नीचे डाल दूगा यह करना चाहरें तो भी पढ़िए क्योंकि इस आर्टिकल से पढ़ करके आपको लगेगा आपके स्टॉक में उस टाइम पर आपको इस तरह के आर्टिकल की बहुत ज़रा जरूरत होती है इसको छोड़ देते हैं अभी के लिए मैं लिंक देदूगा पढ़ लेना बागी सेके कप एक लाग करोड के आस पास था दो से तीन दिनों के तस दिनों की जो राली आई है उसकी वजह के टूपंटूफाइव लेक करोड के आसपास का मार्केट कैप होना किसी भी कमप्रिए यह डरेक्ट शिग्नल करता है कि मार्क तभी इतनी बड़ी तो हो ही चुकी है कि इन बुरी ख़बर आती रहती है इस देर रीजन के आप को देखकर के बताओ कि कहा जाने वाली और इस समय कमपणी में अच्छी ख़बरे हैं यहाँ पर अगर आप देखेंगे जैसा मैंने बताए कि 240 दिनों में डिस्ट दो महीने में आप बेसीलिगे लगा असकते हैं जबसे मा मार्केट का मार्केट कैप यह कंपनी का वह आल्मोस्स डबल हो गया है डबल फिजादा हो गया है बलकि और यही रीजने की कंपनी में लगातार बड़े बुरुक्रत हाउसे की तरफ से रिपोर्ट भी आना स्टार्ट हो चुकी थी इस वीडियो में अगर आप देखें तो ख कहां से फंड्रेज होगा यानि डेट से उधार लिया जाएगा एक कुटी इशू की जाएगी राइट इशू किया जाएगी क्यू आइप इशू किया जाएगा होगा क्या इसका बढ़ आप अगय पढ़ते हैं तो आपको मिलेगा एस पार्स फंड्रेजिंग प्लान दे कं कर सकते हैं या फिर ये डेट भी ले सकते हैं बट अभी के लिए अगर आप देखो तो दो हजार करोर के आसपास का फंड्रेज करने का यहां पर प्लान बन चुका है रीजिन का है उसके पीछे जह मैंने लास्ट वीडियो में भी बताये था आपको यह कंपनी यहां पर एक कंपनी यहां पर दो हजार करोर के आसपास का फंड्रेजिंग करके दूसरी कंट्री में एक्सपेंशन करना चाहरी है साथ में जैसे मैंने बताया था कि डेट इनका कम हुआ है उसकी वजह से कंपनी अभी मार्जिन अच्छा क्यूमिलेट करें और मार्जिन को और अच्छा खबर आती कंपनी में तो बड़े अपना माल डंप करना स्टार्ट करते ताकि स्टॉक प्राइस जो नीचे जाए और नीचे से वह और ज्यादा माल उठा सके मार्केट में अगर आप लंबे समय से रुके हो तो आपने यह अकसर देखा होगा कि जो भी कंपनी बहतर करती है उसमें लगा अचानक से गिरावट आजाएगी और आपको पता भी नीचे लगा गिरावट के वारी फिकुछ दिन बाद आप देखेंगे कि वह कंपनी जो दोसों की भी करें थी और आप खरीद नहीं सकते उसे बैंक ऑब बरोदा के साथ यही हुआ था केंडरा बैंक के सा आता है रिटेल इंवेस्टर के लिए मुझे रहता है कि यह बहुता मौका अपने प्रजिश्टर को होल कीजिए ओवर एकसर नहीं करना है यह मैंने हमेशा बोला आपको एकसर बाइन नहीं करना है तो वह चीज़ान रहना बात करते हैं आप देखें किस तरह के रिडियोश कर आप देख रहें कि फंड्रेस कर रहे हैं लगतार कंपनी आप देख रहे हैं कि जो पर मोटर के प्लेज्ट से यह थे वो चुड़ाए गए हैं कंपनी कर्जमुक्त हो रहे देरे करके और इनका और बहुत अच्छा मिल रहा है तो आप किस बेसिस पर कह रहे हैं कि 8 करें कि जो भी कंपनी कंपनी करके अपना अच्छा काम कर सकती है यही रीजन है जरूर हुई है बट यह निकलने का टाइम नहीं है अभी के लिए बात करें तो यह आर्टिकल में आपको डाल दूगा यह आर्टिकल आप जाकर करके पढ़ लेना है काफी ठीक्टा का अर्ट कि पीछे की फ्राइडे को फंडेजिंग का बाल होने वाला है तो फ्राइडे को चनले इसका फ्राइडेशन नहीं होजाए तब तक कर दिए उपर इसमें कोई 2 राली है यह गैसकता हूं कि आपको 22 रुपई तक के तारगे तो आपको इस स्टॉक में आते हुए दिखाए अब ही लिए अगर आप देखो तो फोल्ड करने की मेरी सला रहेगी आपको अपर अगर आप देखो को तो अर्राउंड नाइंटीन रुपीज का रिजिस्टर्स कर रहा है इसे रफ कर देता हूं उसके बाद दिखाता हूं क्या होगा इसलिए हमेशा कहता हूं एक्सेस बाइन नहीं करना है अब यह आपको और चाहिए जो क्या कि लाइस को अपकी श्रूब्स टॉक को लेकर के प्लीस कॉमेंट करके शेर करना क्या आपको भी रगता है कि आश रुपय का हो जायगा शेर तो वह भी कॉमेंट करना बा